यह सम्दाउट में आया है आपके आर्डी का, एक साइस 3.10 का question 9, ठीक है? 3.10 का question 9 है, इसमें वही है, प्लेसेस वाला जैसे text में था, 80 km अपार्ट फॉम इच अदर, के car starts from A and other from B, same time, if they move in the same direction, अगर same direction में है, तो they need it 8 hours, same direction में 8 गंचे में मिल रहे हैं, और अगर opposite direction है, अगर opposite direction है, तो 1 hour 20 minutes में मिल रहे हैं, ठीक है? opposite direction में, 1 hour 20 minutes में मिल रहे हैं, find the speeds of the cars, ठीक है, resolution, let the speed, speed, that the speed of car A, B, X km पर आवाई, ठीक है? and speed of car B, B, 5 km पर आवाई, ठीक है? speed suppose कर दें, जो find करना है, अच्छा, अभी, देखों, फिट से case 1, case 1 क्या है? कि, दोनों cars if they move in the same direction, दोनों same direction में आ रहे हैं, दोनों same direction में इस तरह से, ठीक है? यह A है, ठीक है? यह P है, ठीक है? ठीक है, पिलिए का रहे सम्गों tail इस direction से चाभी है, ठीक है? यह X km पर आवर से, और ये car B है, ठीक है, ये car B इस direction में, ये वाई किलो मेटर पर अवर से, ठीक है, और 8 घंटे में मिलेंगी कहीं, 8 घंटे में समझें, यहां कहीं आके मिलेंगी, ठीक है, तो मतलब ये वाली car, ये car A है, car A ये फुरा distance driver करेगी, तो ये minus करेगी, तो A C minus, A C minus B C is equal to A B, ठीक है, तो A B distance क्या है, distance, दोनों cars के बीच distance क्या है, मतलब दोनों places के बीच 80 km है, ठीक है, तो यहां 80 आएगा, ठीक है, अच्छा, distance का formula क्या आता है, distance is equal to speed into time होता है, ठीक है, तो speed क्या है car की, X, और time क्या है, 8, मतलब 8X, ठीक है, 8X minus 8Y, ठीक है, 8X minus 8Y is equal to 80, ठीक है, तो देरफो, 8 common निकाल होगे, तो देरफो, X minus Y is equal to 80 upon 8, 8 बन जा, 8 10 जा, तो देरफो, X minus Y is equal to 10, ठीक है, X minus Y क्या है, 10, अच्छा, अब यह X minus Y 10 है, अच्छा, अब हम क्या करेंगे, अब case 2, ठीक है, यह पहली equation बना दी अपने, ठीक है, यह first equation ready होगी, इसको बन देर, case 2, case 2 में क्या बोल रहा है, case 2, they meet in 8 hours, and if they move in opposite directions, they move in opposite directions, they move in 1 hour 20 minutes, ठीक है, so they move in, case 2 यहां बोल रहा है, case 2, क्या बोल रहा है, opposite direction, फिर से, यह car A है, यह car B है, ठीक है, if they move in opposite direction, opposite रहा है, यह ऐसे है, और यह ऐसे, ठीक है, car A, car B, तो car A क्या है, X किलो मेटर पर रहा, car B क्या है, car B, Y किलो मेटर पर रहा, ठीक है, car A, X किलो मेटर पर रहा, car B, Y किलो मेटर पर रहा, कितना लगा रहा है, 1 अवर 20 मिनिट्स, ठीक है, 1 अवर 20 मिनिट्स, ठीक है, तो क्या होगा, देखो फिर से, यहां करूं बीच में मिलेंगी, आके, C के समझे मिलेंगी, ठीक है, तो टोटल डिस्टेंस तो 80 है, 80, और फिर से, फॉर्मना क्या होतर, डिस्टेंस is equal to speed into time, इस बड़ टाइम कितना लगा रही है, 1 अवर 20 मिनिट्स, ठीक है, देखो, यहां अवर में बात हो रही है, उपर, उपर अवर में बात हो रही है, और यहां अवर और मिनिट्स में हो रही है, तो अवर और मिनिट्स को अवर में convert करो, कैसे convert करोगे अवर में, तो 1 अवर प्लस 20 को क्या लिखोगे, को अबर में करने करें, 20 अपॉन 60, ठीक है? मिनिट को अबर में करना आता है, तो 20 अपॉन 60, ठीक है? 20 बन जा, 23 जा 60, तो 1 इंटीज रिवान ऑपॉन 3, ठीक है? 1 इंटीज रिवान ऑपॉन 3 अवर मुँआ है तो इसको भी solve करो तो 3 बंज़ा 3, 3 प्लस 1, 4 अपूर 3 अवर, ठीक है? मतलब क्योंकि वहाँ अवर है, यहाँ अवर मिनित है, तो फिर फाइनल आंसर में प्रॉब्लम होगी ना, जो यूनिट है वो सेम होनी चाहिए, अगर वहाँ अवर है तो यहाँ भी अवर होनी चाहिए, ठीक है? अच्छा, अब यहाँ देखो, फॉर्म में लगा दो, आपका केस्टू बना न, तो देखो, टोटल दिस्टेंस क्या है, 80 है, फिर से देखो, AC प्लस BC, AC प्लस BC, is equal to AB, तो टोटल दिस्टेंस क्या है, 80, ठीक है? ठीक है, AC क्या है, फिर से दिस्टेंस is equal to speed into time, speed क्या है, speed x, time क्या है, 4 upon 3, ठीक है? 4 upon 3, प्लस 4 upon 3, वाई, दोनों का time तो वही है, ठीक है? ठीक है, फिर क्या करेंगे, 4x plus 3, लेको कॉप दोनों में, LC में, तो 4x plus 4y upon 3 is equal to 80, ठीक है? 80 सामने चला जाएगा, multiply में, तो therefore, 4x plus 4y is equal to 80, multiply 3, ठीक है? ठीक है? ठीक है? यहां देको 4 common निकालो, 4x plus 4y में common निकालो, So, therefore, 4x plus y is equal to 240. So, therefore, x plus y is equal to 240 upon 4. ठीक है? Cut shot करो. 4 बन जाँ, 4 6 जाँ. So, 60. So, therefore, x plus y is equal to 60. ठीक है? वो first equation है, second equation है. ठीक है? तो अभी elimination लगा, तो आरांग से sum हो जाएगा. x minus y is equal to 10. x plus y is equal to 60. ठीक है? minus y plus y cancel. x plus x, 2x. 10 plus 60 होगा, 70. तो, x is equal to 70 upon 2. x is equal to 35 km per hour. बना, बना, car is 35 km per hour लेखी. यह 35 की value डाल लो किसी में भी. equation 1 में डालो by 1. ठीक है? x minus y is equal to 10. तो 35 minus y is equal to 10. तो 35 minus 10 is equal to y. 35 में से 10 गये? तो 25. तो इस तरह से, therefore, speeds of cars are 35 km per hour. तो इस तरह से मतलब मैंखडवाई है, खाली अटके डाहा होगे, आप जो भी डाउट जिनके भी है, वो यहाँ अटके होगे. ठीक है? 1 hour 20 minutes को, simple, 1 hour 20 minutes है, तो 1 hour 20 upon 60, 20 बंटी मंचर बंटी 3 जाग, तो 1 hour 20 जाग, 1 hour 3, ठीक है? यहीं आटके होगे, ठीक है? यह आपका होगा. अभी हाँ एक important sum देख रहे हैं, यह sum भी important है, example 19, page 65, ठीक है? इसके understanding भी जरूरी है, कि यह sum में है, क्या थोड़ा सा awkward है? देखो, यहाँ पर question है, अभ बोर्ट गोज 30 km upstream, and 44 km downstream in 10 hours. एक बोर्ट है, वो 30 km upstream जा रही है, और 44 km downstream जा रही है, 10 hours में. फिल 2nd, वालब दो, पहला यहाँ ऐसा बोल रहा है, कि अभ बोर्ट गोस 30 km आ 44 km downstream in 10 hours, फिल दुछरा बोल रहा है, इन 13 hours, इट कें गो 40 km upstream, and 55 km downstream. फिल क्या बोल रहा है, कि 13 minutes में, एक फिल 3 hours, इट कें गो 40 km upstream, and 55 km downstream, फिल, determine the speed of the stream, and that of the boat in still water. क्या बोल रहा है, कि इसकी stream की speed find करो, और boat की speed find करो, ठीके still water है, अच्छा, पहले तो मतलब समझो, बहुत awkward जैसा लग रहा होगा, यह words upstream, downstream यह सब, देखो, पहले तो एक boat की बात की जा रही है, किया रहा है, वो upstream 30 km चलता है, और downstream 44 km चल रहा है, in 10 hours, फिल, बोल रहा है, 13 hours में, वो 40 km upstream चल रहा है, और 55 km downstream चल रहा है, determine the speed of the stream, and that of the boat in still water, देखो, पहले तो, stream word का मतलब होता है, छोटी सी नदी, ठीके, और आपको determine करनी, speed of the stream, उस नदी की stream, speed of the stream, उस नदी की speed find करनी है, and that of the boat in still water, still मतलब फहरे पानी में, जब नदी बिलकुर हिल नहीं रही है, फहरा हो है पानी में, मतलब आपको boat की भी speed find करनी है, आपको नदी की भी speed find करनी है, तो सबसे पहले, आपने boat और नदी को suppose किया, ठीके, तो let the speed of the boat in still water is x km per hour, आपने boat की याद रखना, boat की speed को पहले x suppose करना, और नदी की speed, speed of boat को y km करना, आगे आएगा मैं बताती हूँ आपको, ठीके, speed of stream, नदी की stream को y km suppose करना, ठीके, अच्छा, then the speed of boat downstream is x plus y, अच्छा, अब देखो downstream और what's up, और downstream का मतलब क्या होता है, देखो downstream का मतलब यह आप अपनी margin में लिख लेना, downstream क्या होता है, देखो, जब इस तरह से यह नदी है, ठीके, चोटी सी नदी है, ठीके, और इस नदी की speed है y km per hour, y km per hour की speed से यह नदी चल रही है, ठीके, और यह जो नदी है, इस तरह से जा रही है, ठीके, मतलब इसका जो direction है, यह है, ठीके, अच्छा, अब एक boat है, ठीके, यह समझो boat है, ठीके, इस direction में जा रही है, तो अगर मेरी boat भी इस direction में जा रही है, अगर मेरी boat, मेरी boat यह इस direction में जा रही है, इस direction में जा रही है, इस direction में जा रही है, तो यह मेरी वाह है, और boat की speed x सपोस की है, तो देखो, जब नदी भी यहां जा रही है, रहेए मेरी बोट भी यहां जा रही है तो मरे चलाने में कितनी आसानी होगी मेरी स्पिड कितनी बढ़ जाएगी मला मेरी स्पीड बढ़ जाएगी नilde की नदी इस तरह जारी नदी का पानी ऐसे ऐसे जारा है इ मतलब क्योंखी हवा भी उसी डिरेक्शन में है इसे कहते है डाउन स्ट्रीम के साथ होना तो इसकी स्ट्रीम क्या हो जाएगी बोट और नदी की मिला के speed क्या हो जाएगी? X प्लस Y ठीक है? दोनों प्लस हो जाएगा क्योंकि दोनों एक ही दिशा में जा देगी ठीक है? तो देखो X प्लस Y हो जाएगी तो देखो मैंने इसलिए लिखा है Then the speed of boat downstream is X प्लस Y km per hour उसकी speed downstream मतलब एक ही दिशा में जाना जब नदी, stream और बोट दोनों को एक ही दिशा में जाना है तो speed बढ़ जाएगी इसलिए दोनों की speed फूल हो जाएगी बढ़ जाएगी प्लस ठीक है? और upstream क्या होता है? upstream पिट से देखो यह नदी है ठीक है? और यह y km per hour से बह रही है ठीक है? और यह बोट है ठीक है? अब बोट की बोट है, बोट एक्स km per hour से अब जो बोट है नदी देखो इस दिशा में तेहर रही है ऐसे से नदी की ऐसे से जा रही है ठीक है? और बोट है बोट इस दिशा में जा रही है, बोट जा रही है, इस दिशा में, ठीक है, उल्टी दिशा में जा रही है, बोट नदी ऐसे जा रही है, और बोट जा रही है, अलग दिशा में सब कुछ हो रहा है, ठीक है, बोट अलग दिशा में जा रही है, नदी इस दिशा में और बोट दिशान में तो जो वो बोट की स्पीड है वो मैनकी स्पीड को काटे जा लिए ऐसे उसको बोट कितनी मुश्किल से आगे बढ़े कितनी कम स्पीड से आगे ऐसानी से उती है और अपकी बोट की स्पीड घट जाती तो घट जाती तो माइनस ना तो बोट की स्पीड श्पीड सबस्थाइब गयां माइनिकल जएगी तिनी नदी की स्पीड होगी तो अगरओlawsरीम जा guarantees तो मतलब बलूट जाएक या जारी झा नदी का और बोट का अगर दो अप्स्ट्रीम होता है कि अगर बोट जा रही है अलग दिशा में और मेरी स्ट्रीम जा रही है अलग दिशा में तो मेरी बोट की स्पीड जाएगी घट तो x-1 तो मैंने यही लिखा है and the speed of boat upstream is x-1 km per hour ठीक है अच्छा अब अब देखो तो अब केस मतल ही जो फॉस्ट वाला स्टेट्में पहला वाला राइन पढ़के मैं पहला वाला इक्वेशन बनाती हूं ठीक है फॉस्ट वाली लाइन पढ़के तो according to question according to question ठीक है according to question के इसराब से अब बोट बोस 30 km upstream एक बोट है 30 km upstream जा रही है 30 km upstream 30 km upstream का मतलब क्या होता है तो 30 अच्छा ये देखो 30 km upstream and 44 km downstream 30 km upstream जा रही है और 44 km downstream जा रही है in 10 hours ठीक है तो n जा मतलब प्लस 30 km upstream and 44 km in 10 hours is equal to 10 hours अच्छा 10 hours वाली ये time में है तो time का formula क्या होता है time is equal to time is equal to distance upon speed होता है time is equal to distance upon speed तो distance क्या है distance distance क्या है distance है 30 30 upstream 30 upstream 30 upon speed क्या है speed क्या है upstream में speed क्या है upstream में x minus y 30 upon x minus y plus distance 44 है 44 downstream में so 44 upon x plus y दो 44 upon x plus y एक है मतलब time is equal to distance upon speed देखो ये time अगर time है तो इनको भी time में लिखना पडेगा distance upon speed, distance upon speed distance 30, speed x minus y एक है 30 upstream का मतलब speed x minus y 30 upon x minus y end का number plus 44 upon x minus y इस तरह से मेरी फॉर्मुला बनी मेरी पहली फॉर्मुला बनी इसको बाद देदो ठीक है यह अप्स्ट्रीम डांस्ट्रीम का टॉप्टिक थोड़ा मतलब समझ आजा तो बहुत अच्छा है नार समझ आज तो मत तहीं लओगे तो यह वाला जो फिकर है ना आप बना लेना अपने लिए ठीक है आपकी मार्जन अगरा में यह जबी भी रिवाइस करोगे नहीं कन्फूजिंग टॉपिक है भूल जाते हैं गड़ी गड़ी ठीक है मैं मिट्टा देखते हूं तीक है समझाने के लिए अभी देखो अभी सेकेंड पॉइंट पॉइंट से एककोरडिंट तो कोश्ट इवाला सेकेंड नाइन का भी यह यूज़िए ठीक है एक सेकेंड नाइन तो को अपर निटु पोश्टन in 13 hours in 13 hours 13 hours 13 hours is equal to 13 it can go 40 km upstream 40 upstream का मतलब क्या होता है upstream x minus y 40 km upstream and and मतलब plus 55 55 55 km downstream downstream क्या है downstream x plus y x plus y is equal to 13 ठीक है अब देखो यहाँ पर फेली equation बनी है दूसरी equation बनी ठीक है बस अब दो equation तयार अब सब पोजिशन करो let 1 upon x minus y is equal to p let 1 upon x plus y is equal to q देखो वैसे ही बना ही कुछ ऐसे नहीं था in 13 hours है तो is equal to 13 ठीक है फिर 40 km 40 km 40 upon upstream क्या है x minus y and on a plus 55 55 down stream 55 upon x plus y ठीक है तो let 1 upon x minus y is equal to p and 1 upon x plus y is equal to q ठीक है मतलब ये 1 upon x minus y is equal to p तो अब इसको ऐसा कर गए equation के पॉर्म में तो 31 upon x minus y plus 44 ठीक है इसको मैं कर तूँ कर देखो ठीक है पहले equation निख लेकिए ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है 30 upon x minus y plus 44 upon x plus y is equal to 10 तो 31 upon x minus y plus 44 upon 1 upon x plus y is equal to 10 ठीक है तो देखो 31 upon x minus y को p is supposed to और 1 अपन x plus y को Q, ठीक है यह एली एक्वेशन ठीक है यहां दूसरी एक्वेशन बना यह तो फास सेकेंट तो बनी थे नहीं थार्ड इको, ठीक है पिर यह वाली एक्वेशन तो यह वाली को 40 अपन x minus y plus 55 अपन x plus y is equal to 13 ठीक है तो 40 1 अपन x minus y plus 55 1 अपन x plus y is equal to 13 ठीक है तो therefore, 41 अपन x minus y क्या है 1 अपन x minus y क्या जपस्किया है 1 अपन x plus y Q ठीक है is equal to 13 ठीक है अच्छा, अब क्या करेंगे अब देखो, बहुत बड़े-बड़े numbers है elimination करोगे तो first जाओगे इससे तो cross multiplication कर लो ठीक है cross multiplication कर लो cross multiplication कैसे करेंगे तो देखो, यह दोनों equations करें सीधी करके लिख लो cross multiplication method यूज करते है 30P plus 44Q minus 10 40P plus 55Q 40P plus 55Q minus 13 ठीक है, दोनों equations लिख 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 44 C1 क्या है minus 10 A2 क्या है 40 B2 क्या है 55 C2 क्या है minus 13 ठीक है अच्छा अब क्या करोगे अब वो cross वाला वो बना हो ठीक है cross वाला बना हो यह सारा मैंने रफ्ट कर दिया आई नहीं रहा है हमाँ है पहली पार यह साइट उसकर नहीं पड़ी है नहीं तो आजाते हैं अभी मगा बड़े संस हैं लेंथ बड़ी है संस की देखो यहां पर दो एक्वेशन दिखी न आपका cross multiplication method लिखो X, Y, 1 X के नीचे क्या लिखेंगे X के नीचे X, Y, 1 के नीचे क्या लिखेंगे तो B1, B2 क्या है 44, 55 Sorry, B1, C2 B1, C1 तो देखो यहां पर क्या लिखेंगे हम 55 और 44 लिखेंगे 55 और 44 ठीक है X के नीचे लिखेंगे दो पटापट B1, B2 का है B1, B2 44, 55 ठीक है 44, 55 B1, B2 तो और क्या होता है C1, C2 C1, C2 क्या है माइनस 10, माइनस 13 मैं क्या करही हूँ cross multiplication method कर रही हूँ ठीक है A1, A2 क्या है 30, 40 A1, A2 है 40, 40 और फिर 44, 55 44, 55 ठीक है तो फिर से ये इस के साथ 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 X की वेल्यू लिख दो X is equal to और X find कर रहते X की वेल्यू ठीक है X is equal to फॉर्मुला है D1, C2 माइनस B2, C1 अपॉन A1, B2 A2, A2, B1 ठीक है फॉर्मुला में वेल्यू डाउर B1 क्या है आपका B1 है 44 C2 क्या है आपका माइनस 13 माइनस B2 क्या है आपका 55 C1 क्या है माइनस 10 ठीक है अपॉन A1, B2 A1 क्या है आपका 30, 55 30, 55 माइनस A2, B1 A2 क्या है 40 B1 क्या है 44 कब इपी क्रॉस मुल्टिफिकेशन आए न फॉर्मुला बेस्ट है सारा फॉर्मुला लिखी देने की देखो X, Y1 B1, B2 C1, C2 A1, A2, B1 X, B1, C2 B2, C1 A1, B2 A1, B2 A2, B1 C1, A2-C2, A1 A1, B2 A2, B1 Cross multiplication की पॉर्मुला लिखी देने की है से आए नमखन फॉर्मुला लिखी देने ठीके बॉर्मुला यादी कर ले लिखी असा इहां देखो 44, 13 जा करें 44, 13 जा 1, 4, 3, 4, 12 3, 4, 12, 13 2, 4, 3, 7 572 ठीके – 572 – – – 55, 10 जा 550 ठीके अपॉन 55, 3 जा 55, 3 जा करेंगे 55, 3 जा 3, 5 जा 15 3, 5 जा 15 16 165 और 0 165, 0 – 44, 4 जा करेंगे ठीके 44, 4 जा 4, 4 जा 16 4, 4 जा 16 17 176 176 0 ठीके अच्छा क्या करेंगे – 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 Speed of current is 4 km पर आपने 6 km और 4 km पर आपने तो यह आपका answer देखने अच्छे से बच्चो जो हमने 1st वाला सम किया वो important है examination के साब से 2nd वाला भी important है और वो जो हमने example किया जो हमारा लेक्चर आधा लेक्चर था आगया वो इक्जेम्पल वो महा इक्जेम्पल है वो भी important है ठीक है आज हम सारे important समसी कवर कर रहे है देखो है यहाँ पर question 2 का second 2 women and 5 men can together finish an embroidery work in 4 days 2 औरतें और 5 आदमी मिलके एक embroidery का काम चार दिन में खतम करते हैं और फिर दूसरी condition दे रहे हैं तीन और छे आदमी मिलके उसे तीन दिन में कर रहे हैं find the time taken by one woman alone to finish the work and also that taken by one man to finish the work ठीक है इन्होंने दो condition नहीं है इतने वाल अच्छा आपको याद होगा मेरे ख्याल से आप 8th standard में standard 8th में work and remuneration करके chapter पढ़के आए हो उसमें ऐसे समसाते थे तब थोड़ी ध्यान दे दिया होगा तो आज यहीं चीजें समझ आएगी ठीक है तब अगर 8th में आपने ध्यान दिया होगा work and remuneration chapter मुझे याद है देखो यहां पर solution देखो पहले तो suppose क्या करना है आपको let the time taken by one woman alone ठीक है माला एक अकेली ओरत कितना कांट करेगी और एक अकेला आज मी कितना कांट हैगा so let the time taken by one woman alone to finish the work is x hours ठीक है समझो एक औरत x में टे लगा रही है and the time taken by one man alone जो मांग रहा है मतब जो supposition one man alone one man एक अकेले आदमी को man alone to finish the work is by a verse ठीक है आदमी औरत को x hours लग रहे है आदमी को लग रहे है y hours ठीक है अच्छा अब क्या बोल रहा है पहली लाइन पड़ो अच्छा आपको पता है इस तरह से होता था अगर याद हो आपको तब 8 का मैं फिर से याद कराती हूं ऐसे होता था कि time taken is equal to 4 होता था तो work done क्या होता था 1 upon 4 ऐसे होता था अपोन हो जाता था तो ऐसे ही time taken by one woman is x so work done work done by one woman is one upon x work done by one man is one upon one ठीक है one upon x one upon one अच्छा अब क्या है अब देखो अब कोश्चन में क्या पुछ रहा है two women and five men तो two women five men तो देखो एक काम होता है work done काम काम एक ही होता है ठीक है काम एक पूरा होता है ठीक है तो देखो अकॉर्डिंग देखो इसको तो यह वाला ठीक है तो अकॉर्डिंग टू पूर्षचन अच्छा क्या बोल रहा है two women two women का था है one upon x तो two into one upon x plus and का मतना plus two men two men तो अब दो औरते काम कर रहे हैं तो अब काम कर रहे हैं कितना कर रहे हैं एक एक काम कर रहे हैं और कितने दिनों में चार दिनों में चार दिनों में यह चार दिनों में एक का लिए तो यह तो यह और यह नहीं समझ आ रहा के तो वन अपांट फॉर टीक है, ऐसे करो, टीक है, वो नहीं समझाएगा आपको, टीक है, मतलब दो और टें, दो आजमी और काम फोर दिन में करें, तो टो टीन में काम टाइम टेकन फोर देसे तो वाल पेंट वन अपान फोर, टीक है, अचा तू कॉमन ले लो हाग, तू टीट बाय में तो नीच आपके क्या हो जाएगा डिवाइड टीख है तो दियरफोर, 1 अपोन X प्लस 1 अपोन Y इस इकल टू नीच आएगा तो 1 अपोन 4 इंटू 2 तो देफोर 1 अपोन X प्लस 1 अपोन Y is equal to 1 अपोन 8, ठीक है? एक सकेंड और टूबुमन है और फार्य मैं है तूबुमन है तू लिख दिया है फार ने ना? पाँच आदमी है ना पांच तीक है वह यह सब होगा ही नहीं है तो अर्टें पांच आदमी एक है तो होगा है तो यह ना दो और पे पाल जादें दो टू तो लिख दिया दो नोगा फोटा किया ना अच्छा तो यह पहली इक्वेशन बंग गई प्रूमन फारां इसको पहली एक्वेशन दाल दो फिर फॉस्ट इक्वेशन सेट रही है अच्छा अक्वर्डिंटु इक्वेशन फिर से क्या करोगे यह वाला तो ट्री वुमन तो 3 1 अकॉन एक्स एंड मतला प्लस 6 1 अकॉन य इस इक्वेशन तो 1 अकॉन 3 तो जिएर फोर अच्छा तो यह आपका एक्वेशन 2 बन हिया तिक है एक्वेशन 2 कि कि इस तो इतना प्रॉब्लम वह वहीं सोच लीकित हो क्यों रहा है क्योंकि इतने साल से कर रहे हैं तो आई गया तो आथी कि मैं पुछ ड़र जा रहे हैं देखों यहां पर लेट 1 अपॉन X is equal to P 1 upon Y is equal to Q ठीक है तो देखों यहां पर equation 1 to केसी बन जाएगी 2P plus 5Q is equal to 1 upon 4 ठीक है यह अपॉन में 4 तो सीधा उपर ले जा तो therefore 4 2P plus 5Q is equal to 1 ठीक है 4 and उपर लेगे multiply 4 2 जा 8 4 5 जा 20 ठीक है इसको equation 3 देदो ठीक है अभी equation 4 1 upon Y is equal to Q ठीक है 1 upon Y 1 upon X P ठीक है वहां है कहीं वह equation 2P plus 5Q यह वाली ठीक है यह वाली equation ठीक है नाव 3P plus 6Q is equal to 1 upon 3 ठीक है 3P plus 6Q is equal to 1 upon 3 ठीक है इसको भी उपर ले जाओ 3 को ठीक है 18Q is equal to 1 ठीक है बस अभी इन जोनों को solve करना और answer राता है ठीक है solve करना cutting होगा थोड़ा सा ठीक है elimination में लंबा जाने वाला है ठीक हो चोटा नमबर नहीं उसकरने का elimination में बड़ा नमबर नहीं उसकरने का फिर बहुत बड़ी calculation होजेगी 8-9 चोटा है ना तो यह 8P के साथ 8 है ना तो 8 यहाँ multiply कर दो ठीक है पी के साथ 9 है तो 9 यहाँ multiply कर दो ठीक है 9-2 जा 180 और ठीक है 9 बन जा 9 सारे से करता है ना फिर 8-9 जा 72 18 जा 18-8 जा 8-8 जा 64 8 बन जा 8 9 10 144 8 बन जा 8 तीक है अब माइनस कर दो 72 जाने तो गैंसर 180 में से 144 गया तो 180 में से 144 10 में से 4 गया 6 7 में से 4 गया 3 36 जा तो माइनस 36 माइनस सॉरी प्लस ना बड़ा है बड़ा तो 180 है ना तो 36 Q is equal to 9 में से 8 गया 1 ठीक है तो Q is equal to 1 upon 36 Q 1 upon 36 किसी में भी value डालो इसमें equation 4 में डालते हैं तो इन equation 4 ये बड़ा है 9 P plus 18 Q is equal to 1 तो 9 P plus 18 Q क्या है 1 upon 36 is equal to 1 ठीक है 18 में जा 18 चूप जा ठीक है cut short किया तो क्या हो 1 upon 2 9 P plus 1 upon 2 is equal to 1 ठीक है यहां पर इसमें को question निचाना उड़ाना पड़ेगा question ही उड़ा देना पड़ता है ऐसे समसे अच्छा क्या है 9 P 9 P plus half is equal to 1 ठीक है तो therefore 9 P is equal to 1 minus H 1 में से आधा ने आपको cross multiply करके check करना मुझे पड़ता है एक में से आधा जाएगा तो आधा ही पच्छे का ठीक है मैं पिल calculation नहीं करते हूं पड़ता ही है न क्या ठीक है 1 minus H 5 ही होता है ठीक है अच्छा 9 नीचे ले आँ तो therefore P is equal to 1 upon 2 9 तो P is equal to 1 upon 18 ठीक है पर हमें P क्यों थोड़ नहीं हमें तो xy find करने है न तो कहां है x कहां सा पोस्टर क्या है यह रहा ठीक है यहां पर भी box पर लगा क्या आया कर ठीक है मिले तो now 1 upon x is equal to P तो 1 upon x P क्या है 1 upon 18 तो x क्या होगा 18 ठीक है यह इधर यह इधर यह इधर यह इधर आएगा और यह इधर तो therefore x is equal to 18 ठीक है तो x मतला और अवरत को कितने लगेंगे अचा जैसे कि अवर्स है को स्वेश्टन में कि बेज़े ना तो अवर्स नीजेज होंगे मैं अवर्स दिनों वाला समय डीज मैं आवर्स अवर्स किया गंटे नहीं देज़े वाला समय तो और कितने गंटे लेगी 618 days लेगी ठीक है और आदमी कितना लेता है चलो देख लें बर्ण कर घ्रा जा क्या यह बनब रॉप्सक्रीट टो वाइज इक ओल डो तुक्ति क्यों क्या है कि मदलफ वपां तर्टीशिक्स ट्रीके टो थार्टीशिक्स ट्था आदमी 306 टैस ले आरे सब्सक्राइब आदमी ज्यादा दिन ले रहा है क्यों क्योंकि एंब्रोइडरी काम है नो आदमी को काम आता होगा ठीक है लॉजिक तो देखो फाइनल आंसर स्टेट्मेंट में ग्या था ता ताएं टेकन भाइ वॉमन टेकन भाइ वॉमन तो फिनिष द वर्थ इस अदिन देख टाइं पाइं टेकन बाइ वंन वें तो फिनिष दवर्थ इस 36 days 36 days 18 days और 36 days तो इस तरह से आप था यह भी important था आज कुछ भी आपको कुछ से solve करने नहीं दे रहे हूँ क्यांकि आज जो sums कवर की है वो बहुत important थे बहुत ज्यादा important थे तो आपको एक बारी class work मतलब सारा देखते टाइम वीडियो देखते टाइम करना है और एक बारी खुद करना ठीक है तो आपका जो homework है वो same as class work ही है ठीक है एक बारी class work करना है एक बारी homework मतलब two times करना ठीक है क्योंकि आज important sums थे हर sum अलग था awkward थे important थे तो आपको two times करना ठीक है आज no extra sums आपको यही sums दो बार करने पर अच्छे से करने है ठीक है चलें thank you